तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मेरे पास एक itel का फ़ोन है। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है ए सी ई, तो इसको itel के नाम से ही जाना जाता है। तो अगर आपके पास कोई सा भी कीपैड का फ़ोन है, कोई सा भी कंपनी का, इंडियन हो या चाइना, अगर आपके फ़ोन में अगर इस प्रकार से नेटवर्क नहीं आ रहा है, कभी आते हैं कभी चले जाते हैं, और जब फ़ोन लगाते हैं किसी को तो फ़ोन भी नहीं लगता है और इसमें फ़ोन भी नहीं आता है, तो नेटवर्क का प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, तो सबसे पहले आपको ढक्कन को खोल लेना है, पैनल को। तो इस प्रकार से यहाँ पे नेटवर्क का प्रॉब्लम आता है यहीं से। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं एक टीना टाइप का लगा हुआ रहता है, जो कि इस प्रकार से इसका एंटीना टाइप का दिया हुआ है, बॉडी में फिट किया हुआ है। और ये अंदर में फ़ोन का जो किट होता है मदरबोर्ड, उसमें जाके सटता है, तब जाके मेरा नेटवर्क सही से काम करता है। कभी-कभी अक्सर मेरा फ़ोन गिर जाता है या दब जाता है। तो यहाँ पे जैसे इस प्रकार से टीना उखड़ गए हैं और ये सही से प्रॉपर रूप से वर्क नहीं कर रहा है, जिसके कारण से नेटवर्क का प्रॉब्लम आता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, तो आप फ़िलहाल के लिए आप चेक कर सकते हैं इस प्रकार से लगा के। जैसे कि देख सकते हैं आप किसी भी कांटी या सिलाई के माचिस के तिली को लगा के इस प्रकार से अंदर डाल के चेक कर सकते हैं। दो गो माचिस का तिली लेना है और इस प्रकार से अंदर डालना है जहाँ पे कनेक्शन लगा हुआ रहता है, और चेक कीजिए कि आपका टावर नेटवर्क फुल आता है या नहीं। अगर आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नहीं आ रहा है तो इस वीडियो पे बने रहें, आगे मैं बताऊंगा आपको करना क्या है अगर इस प्रो-, इस प्रोसेस से नहीं होता है तो। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से मैं दाबने के बाद मेरा नेटवर्क फुल आ रहा है, और आप भी चेक कर लीजिए, अगर फुल नहीं आ रहा है तो वीडियो पे बने रहें। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को ए टू जेड प्रोसेस जानकारी दूंगा और आप खुद से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप दोस्तों इस दोनों में <clears throat> कागज़ का टुकड़ा या छोटा सा कोई तार का गोला बना लें और इसमें डाल के थोड़ा सा दाब देना है। दाबने के बाद दोस्तों आपका नेटवर्क आने लगेगा। तो चलिए मैं इसमें थोड़ा सा कागज़ का टुकड़ा डाल के देख लेता हूँ नेटवर्क हमेशा के लिए फिक्स होता है या नहीं। तो जैसे देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा कागज़ लेना है कम मात्रा में, जो कि सही तरीक़ा से इसमें अंदर चले जाएं, और गोला बना के थोड़ा सा इस प्रकार से अंदर ठूस देना है, यानी कि घुसा देना है। घुसाने के बाद ढीला हो जाएंगे तो आप माचिस के तीली या कांटी या पेचकस या स्क्रू ड्राइवर या चिमटा से आप इसको अच्छा आसानी से आप ठूस सकते हैं, यानी कि चाँप सकते हैं।
चापने के बाद मैं चेक करके देखता हूँ मेरा नेटवर्क आ रहा है कि नहीं आ रहा है फुल। तो जैसे कि देख सकते हैं मैंने कागज़ का टुकड़ा थोड़ा-थोड़ा डाले दोनों में और यहाँ पे नेटवर्क फुल आने लगा। अब दोस्तों इस फ़ोन में किसी का भी फ़ोन आएगा बिल्कुल आसानी से सही टाइम पे और इधर से भी फ़ोन लगना शुरू हो जाएंगे। तो अगर आपका प्रॉब्लम इससे नहीं होता है सॉल्व तो यहाँ पे आपको करना क्या है, इस फ़ोन को थोड़ा सा खोल लेना है। तो आपको ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं लगेगा, सिर्फ आपको इस फ़ोन को खोलना है। तो जैसे कि देख सकते हैं मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड कर दिया हूं ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो इस प्रकार से आप पहले अपने फ़ोन को खोल लीजिए। तो अच्छी तरह से आराम से खोल लेना है। खोलने के बाद यहाँ पे जैसे जो है यहाँ पे थोड़ा सा कार्बन डस्ट जमा हुआ है, जिनके कारण से एंटीना जो होता है वो यहाँ पे सट नहीं पाता है और नेटवर्क नहीं दे पाते हैं। तो इसको आप खुरच के इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे साफ़ सुथरा काम करने वाले हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा पेट्रोल ले सकते हैं आप ब्रश में। लेने के बाद इस प्रकार से आप साफ़ कर दीजिए। वहाँ का जितने भी कंपोनेंट डायोड है सभी को अच्छी तरह से क्लीन यानी साफ़ कर देना है। साफ़ करने के बाद इस प्रकार से मैं देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं, ज़ोर से नहीं करना है। और हाथ से मैं थोड़ा सा साफ़ कर दिया हूँ इस प्रकार से। तो साफ़ करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे जैसे देख सकते हैं फ़ोन के बैक पैनल है, यहाँ पे इस प्रकार से इसका एंटीना यहाँ पे है, टीना या लोहा कुछ भी बोलिए। तो यहाँ पे ये टेढ़ा हो गया थोड़ा सा, आप चिमटे या किसी कांटी या पेचकस से आप इसको सीधा कर सकते हैं। इस प्रकार से थोड़ा सा उठा देना है, यानी कि इस प्रकार से उठाना है हल्का हल्का, अगर दबा हुआ है तो, और ब्रश मार दीजिए थोड़ा सा पेट्रोल से। तो इस प्रकार से मैं साफ़ कर देता हूँ। तो साफ़ करने के बाद दोस्तों अब मैं इसको फिट करके देखता हूँ ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए फिक्स हुआ या नहीं। तो चलिए मैं इसको आराम से लगा देता हूँ और थोड़ा सा वीडियो को मैं स्पीड कर देता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो जैसे कि इसको हम पैक कर देते हैं, आराम से पैक कर देते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग पूरी तरह से वॉच कीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट है, किसी भी फ़ोन को आप नेटवर्क का प्रॉब्लम है अगर किसी फ़ोन में तो बिल्कुल आसानी से ठीक कर सकते हैं घर बैठे। तो ये है घरेलू टिप्स है दोस्तों, हम हमेशा अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करते रहते हैं जो कि खुद से कोई भी मोबाइल को ठीक कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो अब मैं इसमें बैटरी डाल के देखता हूं और फ़ोन को पावर ऑन करके देखता हूं। तो जैसे कि देख सकते हैं, जैसे फ़ोन को मैं पावर ऑन किया तो पावर वन होने दीजिए, उसके बाद दिखाते हैं आप लोग को। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं नेटवर्क सर्च कर रहा है और यहाँ पे देख सकते हैं नेटवर्क पूरा फुल आ चुका है। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर ऐसा करने से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो अगर थोड़ा सा कागज़ का टुकड़ा लेना है, जो कि मैं पहले स्टेप में भी बताए थे, लेकिन अगर आप मोबाइल को खोल लिए हैं तो खोलने के बाद भी, साफ़ करने के बाद भी नहीं आ रहा है, तो ये टिप्स आप लोग फॉलो ज़रूर कीजिएगा। क्योंकि दोस्तों किसी किसी भाई का जो होता है नेटवर्क एंटीना वो थोड़ा सा उखड़ जाते हैं, जो कि सही से नहीं बैठ पाते हैं, तो उसके लिए है ये, जो कि साफ़ करने के बाद नहीं होता है। तो पहले टिप्स जो मैंने बताया था उसमें अगर आपका नेटवर्क जो एंटीना होता है टीना, वो अगर उखड़ा हुआ नहीं रहेगा तो ये देने से आपका वहीं पे काम बन जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये टीना बिल्कुल उखड़ा हुआ है, तो इसको दाबने के लिए, टाइट करने के लिए, दबाने के लिए थोड़ा सा कागज़ का सहारा लिया हूँ और इस प्रकार से देने के बाद किसी चिमटे या पेचकस या किसी भी चीज़ से, नुकीले चीज़ से आप इसको दबा के फिक्स कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप दबाइए, देख सकते हैं एंटीना इसका नेटवर्क जो होता है वो पूरा उठा हुआ है। तो इसको हाथ के सहारे से पहले मैं दबा देता हूँ, उसके बाद इसको मैं चिमटे के सहारे से बैठा दूँगा। तो आप लोग भी दोस्तों इस प्रकार से नेटवर्क का प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिए। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि किसी का भी नेटवर्क का प्रॉब्लम अगर कीपैड में हो तो वो बिल्कुल खुद से ठीक कर सके। तो दोस्तों आप अपने अगल बगल में ज़रूर इस वीडियो को सेंड कर सकते हैं जो भाई कीपैड फ़ोन चलाते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।